वीवर सालों पहले एक ऐसी मदर विच हुआ करती थी ना, जिसने काला जादू करने में महारत हासिल कर ली थी। लेकिन अब वो अपने क्रिएचर्स और मॉन्स्टर की सेना के साथ बुराई के रास्ते पर निकल गई थी और उसने तो सभी इंसानों को खत्म करना भी स्टार्ट कर दिया था। लेकिन एक लड़का जो बचपन से ही काफ़ी कमज़ोर होता है, कैसे अपने मास्टर के साथ एक जर्नी पर निकलता है, जिसमें उन्हें बहुत ही खतरनाक मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। पर क्या वो दोनों मिलकर मदर विच को खत्म भी कर पाएँगे कि नहीं, ये तो जल्द से जल्द पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें बड़े बड़े पहाड़ों पर एक आदमी दिखाया जाता है, जिसका नाम ग्रैकरी था, और वो वहाँ पर एक बहुत ही खतरनाक विच को कैद कर रहा था। दरअसल ग्रैकरी इसी तरीके की सुपर नेचुरल पावर्स और काले जादू करने वालों को पकड़ता था, ताकि वो इंसानों पर हमला न कर सके। ग्रैकरी तो उस मदर विच, जो कि काला जादू करने में सबसे माहिर थी, उसे कैद करके वहाँ से चला जाता है, और अब पूरे सौ साल बीत गए थे। तभी एक रात जब ब्लड मून नाइट होती है, जिसमें कि चाँद पूरी तरीके से लाल हो गया था, और इसी वजह से मदर विच को काफ़ी सारी पावर्स मिल जाती हैं, और अब मदर विच उस जगह से आज़ाद हो गई थी जहाँ उसे ग्रैकरी ने कैद किया था। वो मदर विच तो दिखने में काफ़ी डरावनी लग रही थी और अब वो वहाँ से तेज़ी से उड़ते हुए चले जाती है। अब यहाँ पर हमें ग्रैकरी दिखाया जाता है, जो कि काफ़ी बूढ़ा हो चुका था। तभी उसका एक असिस्टेंट उसे बताता है कि उन्हें जल्द से जल्द एक चर्च में जाना होगा, जहाँ पर कोई बहुत ही मुसीबत में है। इस बात से ये पता चलता है कि बूढ़े होने के बाद भी ग्रैकरी ने अपना काम नहीं छोड़ा था और अब वो अपने साथियों के साथ उस चर्च में आ जाता है, जहाँ पर एक लड़की को किसी बुरे साई ने पकड़ लिया था और वो तो लड़की के बॉडी को पूरी तरीके से कंट्रोल कर रहा था। ग्रैकरी जब उसे देखता है तो वो उस लड़की को ठीक करने के लिए उस पर एक जादुई मिट्टी गिराता है, जिससे उस लड़की के बॉडी में से वो बुरी आत्मा बाहर निकल जाती है और वो बुरी आत्मा और कोई नहीं, बल्कि मदर विच थी, जिसने की धीरे धीरे इंसानों पर अटैक करना स्टार्ट कर दिया था और अब वो वहाँ से उड़ते हुए जाने लगती है। पर ग्रैकरी और उसके साथी वहाँ पर आ गए थे तो वो सब उस खूंखार मदर विच को जाल में पकड़ लेते हैं और अब वो कहीं भी नहीं भाग पा रही थी। अब तो मदर विच अपने असली रूप में आ गई थी, जो काले जादुओं की महारानी थी, पर इतने सालों तक कैद रहने के कारण उसकी पावर्स थोड़ी सी कम हो गई थी, इसीलिए ग्रैकरी और उसके साथी उसे पकड़ने में कामयाब हो गए थे। पर मदर विच ने तो ग्रैकरी के एक असिस्टेंट को पकड़ लिया था और वो उसे भी पकड़कर पिंजड़े में खींच लेती है। ग्रैकरी मदर विच को उसके असिस्टेंट को छोड़ने के लिए कहता है, पर वो तो ये बात नहीं मान रही थी। ग्रैकरी भी एकदम से मजबूर था, क्योंकि अगर वो पिंजड़ा खोल देता तो वो मदर विच फिर से आज़ाद हो जाती। अब तो मदर विच ने ग्रैकरी के असिस्टेंट को मार दिया था, जिससे कि ग्रैकरी काफ़ी गुस्सा हो जाता है और वो उस पिंजड़े को आग लगा देता है, जिसमें कि मदर विच थी। लेकिन ये नॉर्मल आग मदर विच का कुछ भी बिगाड़ नहीं पा रही थी और अब वो वापस से अपने ड्रैगन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है और पिंजड़ा तोड़कर वहाँ से भाग जाती है। इसके बाद ग्रैकरी एक जगह पर आ गया था, जहाँ पर टॉम नाम का लड़का रहता था और हाल ही में टॉम को अजीब अजीब तरीके के विजन्स आ रहे थे, जो कि रिलेटेड थे मदर विच से। तो अब ग्रैकरी टॉम को अपने साथ काम करवाना चाहता था। ग्रैकरी टॉम के फादर को काफ़ी पैसे दे देता है, जिससे कि ग्रैकरी टॉम को अपने साथ सफ़र पर लेके जा सके।
दरअसल Tom seven son of seven son है, यानी कि सातवें बेटे का सातवां बेटा। और पौराणिक कथाओं के अनुसार किसी भी परिवार के सातवें बच्चे के सातवें बच्चे में काफी ज्यादा अनोखी शक्तियाँ होती हैं और इसीलिए ग्रेगरी टॉम को अपने साथ काम कराना चाहता था ताकि वो टॉम की मदद से उस मदर विच को हरा सके। टॉम भी ग्रेगरी के साथ काम करने के लिए मान जाता है और जब टॉम ग्रेगरी के साथ जाने वाला होता है तब उसकी माँ उसे सब कुछ समझाती है और उसे एक लॉकेट देती है। टॉम की माँ उससे कहती है कि ये लॉकेट तुम कभी मत निकालना क्योंकि ये तुम्हारी मुसीबत में मदद करेगा। अब यहाँ दूसरी तरफ मदर विच को दिखाया जाता है जो कि अपने पुराने महल में आ गई थी, पर इतने साल बीतने के बाद वो पूरी जगह एकदम से खंडहर बन गई थी। मदर विच की एक छोटी सी बहन भी थी जिसे कि ग्रेगरी ने उसी महल के अंदर कैद कर दिया था, पर मदर विच अपने जादू का यूज करके अपनी बहन को आजाद करा देती है और उसके ऊपर लगा हुआ श्राप मिटा देती है। मदर विच ने उस पूरे जगह को एकदम से नया बना दिया था जो कि देखने में काफी ज्यादा फैसिनेटिंग लग रहा था। अब यहाँ पर टॉम मार्केट में कुछ लेने आया हुआ होता है, पर तभी वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल लड़की को देखता है जिसे कि बहुत सारे सिपाही पकड़ कर लेके जा रहे थे। दरअसल वो सिपाही उस लड़की को जान से मारने जाने वाले थे, पर तभी टॉम वहाँ पर आ जाता है और उन सिपाहियों को वो लड़की छोड़ने के लिए कहता है, क्योंकि टॉम को जो अजीब अजीब सपने आते थे उसके अंदर उसने यही लड़की का चेहरा देखा था। तो अब टॉम अपने इन सपनों का रहस्य जानना चाहता था, इसीलिए टॉम ने उस लड़की को छुड़ा लिया था। टॉम तो उससे उसका नाम पूछता रहता है, पर वो लड़की तो उसे कुछ भी नहीं बताती और वहाँ से चली जाती है। वो सीधा अपने घर पर पहुँचती है और तब जाकर हमें पता चलता है कि वो मदर विच की छोटी बहन की बेटी थी और उसका नाम एलिस था, जो कि खुद एक डायन थी। अब ग्रेगरी और टॉम काफी घंटों का सफर तय करके उसके घर पर आ जाते हैं और तब जाकर टॉम को पता चलता है कि ग्रेगरी फैल्कन ग्रुप का आखिरी मेंबर था। फैल्कन ग्रुप के लोग सुपर नेचुरल चीजों और बुरी आत्माओं से इंसानों को बचाते थे, पर अब उस ग्रुप में से सिर्फ ग्रेगरी ही बचा था। ग्रेगरी टॉम को बताता है कि कुछ ही दिनों में ब्लड मून है, यानी कि उस दिन मदर विच को उसकी सारी पावर्स मिल जाएंगी और तब वो काफी शक्तिशाली हो जाएगी और उसे कोई भी हरा नहीं पाएगा। पिछले बार जब ब्लड मून था तब मदर विच की पावर्स दुगनी हो गई थी और उसने सारे इंसानों पर हमला करना भी स्टार्ट कर दिया था, पर अब की बार ग्रेगरी उसे रोकना चाहता था, जिसमें कि टॉम उसकी मदद करेगा। टॉम जब सोया हुआ होता है तो उसे दरवाजे पर कुछ अजीब तरीके की आवाजें आती हैं। टॉम तो काफी डर गया था क्योंकि इतने रात को कौन आया होगा। जब वो दरवाजा खोल के बाहर देखता है तो वहाँ पर स्टैचू जैसा एक सिपाही खड़ा था, पर देखते ही देखते उस स्टैचू के अंदर जान आ जाती है और वो हिलने लगता है। उसने तो सीधा टॉम पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था और उसे मारने की कोशिश कर रहा था। दरअसल इस वॉरियर को मदर विच ने भेजा था ग्रेगरी को मारने के लिए, पर अब वो टॉम को ही ग्रेगरी समझ रहा था। उस वॉरियर ने तो टॉम को पूरी तरीके से मार ही दिया होता, पर लकीली वहाँ पर ग्रेगरी आ जाता है और उस सोल्जर को अपनी फाइटिंग टेक्निक्स का यूज करके खत्म कर देता है। अब तो ग्रेगरी टॉम से एकदम नाराज था, क्योंकि जब दुश्मन ने उस पर हमला किया तो टॉम ने उस पर पलटवार बिल्कुल किया ही नहीं था और अब ग्रेगरी को लगने लगा था कि टॉम के पास कोई भी शक्तियां नहीं है और वो भी एक नॉर्मल आदमी है। ग्रेगरी जब टॉम को डांट कर वहां से जाता रहता है तब टॉम गुस्से में आकर एक तलवार उसकी तरफ फेंक देता है, जो कि ग्रेगरी को लगने से थोड़ा सा ही बचा था।
और तब जाकर गैकरी को पता चलता है कि टॉम का निशाना बहुत ही ज़्यादा सटीक था और यहीं से टॉम की पावर्स ग्रो होना स्टार्ट हो जाती हैं। गैकरी टॉम को मदर विच के और भी सिपाहियों के बारे में बताता है जिनसे कि उन दोनों को मिलकर ही लड़ना पड़ेगा। और अगले दिन गैकरी टॉम के साथ अपने कई सिपाहियों को लेकर मदर विच के महल की तरफ़ निकल पड़ता है उसे खत्म करने के लिए। पर रास्ते में उन्हें कुछ सिपाही मिलते हैं जो कि गैकरी और सभी को शहर में लेके आ जाते हैं। उन सिपाहियों ने एक ऐसे जादूगर को पकड़ा था जो कि अलग अलग जानवरों के रूप में कन्वर्ट हो सकता था और अब उसने तो एक बहुत ही बड़े भालू का रूप धारण कर दिया था। जब ग्रेगरी उस बड़े से भालू के सामने आता है तो वो अपने जादू का यूज़ करके उस बड़े से भालू को अपने असली रूप में आने पर मजबूर कर देता है। और अब वो बड़ा सा भालू एक आदमी में कन्वर्ट हो गया था, जो कि मदर विच के लिए काम करता था। उन लोगों ने वो आदमी को एक पिंजड़े में कैद कर दिया था ताकि वो भाग न सके। और अब ग्रेगरी टॉम को ये टास्क देता है कि वो बंदी बनाए गए आदमी को आग लगाकर मार दे। टॉम आग की मशाल तो ले लेता है, पर वो काफ़ी दयालु और एक अच्छा इंसान था, इसीलिए वो उस आदमी को चाह कर भी मार नहीं पाता। और तब जाकर गैकरी उस आदमी को खुद ही जला देता है। वो टॉम से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ था, क्योंकि टॉम बुराई करने वाले लोगों को भी छोड़ दे रहा था, जो कि गैकरी को कभी मंजूर नहीं होगा, क्योंकि वो चाहता था कि टॉम एक ऐसा योद्धा बने जो कि बुराई करने वाले लोगों को मारने में जरा सा भी हिचकिचाए नहीं। पर यहाँ तो उसका उल्टा ही हो रहा था, टॉम किसी को भी चोट नहीं पहुंचाना चाहता था। अब यहाँ पर एलिस को दिखाया जाता है, जिसे कि टॉम और ग्रेगरी पर नज़र रखने के लिए भेजा गया होता है। एलिस तो टॉम से काफ़ी सारी बातें करने लग जाती है। टॉम तो पहले से ही एलिस को पसंद करता था, लेकिन एलिस जैसे जैसे टॉम के साथ टाइम बिताते जा रही थी ना, अब उसे भी टॉम के साथ प्यार हो गया था। वो दोनों तो एकदम प्यार से साथ साथ रहने भी लगे थे। एक दिन टॉम जब एलिस के साथ सोया हुआ होता है तो उसे वापस से कुछ सपने आते हैं, जिसमें कि वो देखता है कि मदर विच ने ग्रेगरी को जान से मार दिया था और यही सपने टॉम को बार बार आते थे, जो कि कोई नॉर्मल बात नहीं थी। अब अगले दिन जब टॉम ग्रेगरी के पास आता है तो वो टॉम को समझा रहा था कि जिस लड़की के साथ उसने रिलेशन बनाया है, वो दरअसल एक विच है। और अब ग्रेगरी तो टॉम को अपनी कहानी सुनाता है, जिसमें कि उसने भी सालों पहले एक विच से प्यार किया था, पर धीरे धीरे उस विच ने अपना रंग दिखाना स्टार्ट कर दिया था। वो सभी इंसानों को मारकर खत्म करते जा रही थी और वो विच और कोई नहीं, बल्कि मदर विच थी। हाँ ये बात सच है कि ग्रेगरी और मदर विच एक दूसरे से प्यार करते थे, पर उस टाइम ग्रेगरी को कैसे भी मदर विच को रोकना था तो इसीलिए उसने मदर विच से प्यार का नाटक किया और उसे चालाकी से एक जगह पर कैद कर दिया था। ग्रेगरी टॉम को एलिस से दूर रहने के लिए कहता है, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि जैसा उसके साथ हुआ, वैसा सेम टू सेम टॉम के साथ हो। और अब अगले दिन वो दोनों निकल पड़ते हैं मदर विच के महल की तरफ़, लेकिन रास्ते में उन पर एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर हमला कर देता है, जो कि मदर विच के लिए ही काम किया करता था। और वो मॉन्स्टर उस महल के पास जाने वाले सभी लोगों को मार कर खत्म कर देता था। अब वो मॉन्स्टर टॉम और गैकरी को मारने के लिए उनका पीछा करने लगता है। उस मॉन्स्टर का साइज़ बड़ा होने की वजह से वो दोनों तो कहीं छुप भी नहीं पा रहे थे और तब भागते भागते हुए एक झरने पर पहुँच जाते हैं, जहाँ से जाने का रास्ता और कहीं भी था ही नहीं। तो मजबूरी में उन दोनों को पानी के अंदर कूदना पड़ता है। पर खेल अभी तक खत्म नहीं हुआ था। उनके पीछे पीछे वो मॉन्स्टर भी आ जाता है, जो उन दोनों को पकड़ने के लिए पानी के अंदर कूद गया था। नीचे आने के बाद टॉम काफ़ी ज़्यादा बहादुरी दिखाता है और अपनी एक तलवार का यूज़ करके उस मॉन्स्टर के सर के अंदर घुसा देता है, जिससे कि वो मॉन्स्टर पूरी तरीके से खत्म हो गया था।
टॉम भी उस पूरे फाइट की वजह से काफी ज्यादा थक जाता है, इसीलिए वो सेफ्टी के साथ एक किनारे पर आ गया था। पर खतरा अभी तक टला नहीं था। तभी टॉम के ऊपर एक औरत हमला कर देती है और वो टॉम को अपनी तलवार से मारना चाहती थी। दरअसल वो औरत एक विच थी जिसे कि मदर विच ने ग्रेगरी को मारने के लिए भेजा था। पर अब गलती से उस औरत का तलवार टॉम के उस लॉकेट पर टच हो जाता है जिसे कि टॉम को उसकी माँ ने दिया था। और तब उस औरत को एकदम तेजी से झटका लगता है। वो औरत समझ गई थी कि ये पावर्स मदर विच की है, यानी कि वो लॉकेट जो टॉम के पास था वो मदर विच का था। और ये बात मदर विच को बताने के लिए वो औरत अपने ड्रैगन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है और वहाँ तेजी से उड़ते हुए चले जाती है। ग्रेगरी टॉम से इस बात से काफी ज्यादा इम्प्रेस हो जाता है कि उसने बहादुरी के साथ उस बड़े से मॉन्स्टर और उस विच को हरा दिया था। ग्रेगरी टॉम को बताता है कि ये लॉकेट विचेस यूज करती हैं और ये लॉकेट तो सबसे पावरफुल विच मदर विच का था, जिसे कि कुछ सालों पहले किसी दूसरे विच ने चुरा लिया था और लॉकेट के गायब होने की वजह से मदर विच की आधी पावर्स खत्म हो गई थी। और तभी ग्रेगरी मदर विच को कैद कर पाया था। टॉम को अब सारी बातें समझ में आने लगती हैं कि वो लॉकेट उसकी माँ ने दिया था, मतलब कि उसकी माँ भी एक विच थी और जरूर टॉम की माँ ने ही मदर विच से वो लॉकेट चुराया होगा। जब लॉकेट वाली बात मदर विच को पता चलती है तो वो तुरंत अपनी पूरी सेना के साथ उस गांव में हमला करने के लिए चली जाती है जिसमें टॉम की माँ रहती थी। मदर विच की सेना में काफी खूंखार क्रिएचर्स और मॉन्स्टर थे जो कि उस गांव में जाकर पूरी तरीके से तबाही मचाना स्टार्ट कर देते हैं। वहां पर तो एक बहुत बड़ा लिजार्ड क्रिएचर भी आ गया था जो कि इंसानों पर हमला करके उन्हें खाते जा रहा था। वहां पर टॉम की मदर भी होती है जो अपने बचे हुए फैमिली मेंबर्स को बचा रही थी, पर तभी उसके सामने मदर विच का एक सिपाही आ जाता है जो मिलकर टॉम की मॉम को बुरी तरीके से घूर रहे थे। लेकिन उन लोगों को थोड़ी पता था कि टॉम की मदर एक बहुत ही अच्छी विच थी और अब वो अपनी पावर का यूज करके उस सिपाही को मार देती है, जिससे कि मदर विच को पता चल गया था कि टॉम की मदर कहाँ पर है। मदर विच तुरंत वहाँ पर आ जाती है और अब उसने तो टॉम की मदर को पकड़कर उसे जान से मार दिया था, पर वो लॉकेट तो अभी भी टॉम के पास था। तो मदर विच वापस अपने महल में आ जाती है और एलिस को एक काम देती है कि वो कैसे भी करके टॉम से वो लॉकेट लेकर आ जाए, क्योंकि उसे पता था कि एलिस और टॉम एक दूसरे से प्यार करते थे और अगर एलिस ऐसा करने में कामयाब हो गई तो मदर विच टॉम को जान से नहीं मारेगी। ये डील एलिस को थोड़ी सी अच्छी लगती है, इसीलिए एलिस ये काम करने के लिए मान जाती है। और अब अगले ही मोमेंट में एलिस टॉम के पास आ जाती है। वो तो टॉम के साथ प्यार करने का नाटक करने लग जाती है और पास आकर उससे वो लॉकेट ले लेती है। लेकिन तभी वहाँ पर गैकरी अपने साथी के साथ आ गया था जो एलिस को देख लेता है और अब तो गैकरी एलिस को पकड़ना चाहता था, लेकिन उसके सामने टॉम आ जाता है और वो तो एलिस को प्रोटेक्ट कर रहा था, क्योंकि टॉम को इस बात का अभी तक रियलाइज नहीं हुआ था कि एलिस उसे धोखा दे रही है। टॉम एलिस को वहाँ से भाग जाने के लिए कहता है और वो वहाँ से चले जाती है। इस बात से गैकरी टॉम पर काफी ज्यादा गुस्सा हुआ था और वो टॉम को काफी ज्यादा डांटता भी रहता है। तब टॉम नोटिस करता है कि उसका लॉकेट गायब हो चुका है, यानी कि एलिस ने टॉम को धोखा देकर उसका लॉकेट चुरा लिया था। और अब टॉम को गैकरी की बातों पर पूरा भरोसा हो जाता है कि विचेस पर कभी भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि वो हमेशा ही धोखा देती हैं। वो लोग बात कर ही रहे होते हैं तभी उनके ऊपर मदर विच के लोग हमला कर देते हैं। एक टाइम पर तो टॉम और गैकरी उनका मुकाबला कर ले रहे थे, पर उन सिपाहियों की क्वांटिटी काफी ज्यादा थी और वो सब कुछ टाइम के बाद पावरफुल भी हो जा रहे थे, इसलिए टॉम और बाकी सब अपनी जान बचाकर वहाँ से भागना स्टार्ट कर देते हैं। पर उन सिपाहियों ने गैकरी को पकड़ लिया था और यहाँ टॉम और गैकरी का एक साथी भागते भागते एक गहरी जगह पर गिर जाते। टॉम को तो काफी ज्यादा चोट आई थी और तब उसे अपनी माँ के विजन्स आते हैं। टॉम की माँ उसे प्यार से बताती है कि सारी विचेस बुरी नहीं होती हैं, वो खुद एक विच थी, लेकिन उसे टॉम के फादर के साथ प्यार हो गया और टॉम की मदर ने अपनी फैमिली बनाने के लिए विच क्राफ्ट पूरी तरीके से छोड़ दिया था। उसकी माँ टॉम को बताती है कि तुम सातवें बेटे के सातवें बेटे होने के साथ साथ एक विच के भी बेटे हो और इन्हीं पावर्स का यूज करके तुम मदर विच को हरा सकते हो। इन सारी बातों से टॉम की आंखें खुल गई थी और अब वो एकदम सीरियस हो गया था। यहाँ दूसरी तरफ मदर विच को वो लॉकेट मिल गया था और अब वो उसे पहन लेती है और ब्लड मून के होने का वेट करती है। दरअसल आज की रात ब्लड मून की रात थी और जैसे जैसे मून की लाल रोशनी उस लॉकेट पर पड़ेगी तब मदर विच की सारी खोई हुई शक्तियाँ वापस आ जाएंगी। वहाँ पर तो गैकरी भी होता है जिसे कि मदर विच ने बंदी बना लिया था। जब एलिस को इस बात का पता चलता है कि मदर विच ने टॉम और उसके साथियों को मरवा दिया है तो वो समझ जाती है कि मदर विच ने उसके साथ धोखा किया है, क्योंकि उसने कहा था कि अगर वो लॉकेट लाकर दे देगी तो वो टॉम को कुछ भी नहीं करेगी। और इसी बात का बदला लेने के लिए एलिस मदर विच के गले से वो लॉकेट ले लेती है और वहाँ से भागने लग जाती है। मदर विच को ये देखकर काफी गुस्सा आ गया था और अब वो अपने खतरनाक ड्रैगन के फॉर्म में आ गई थी। वो तो तेजी से एलिस की तरफ बढ़ती है उसे मारने के लिए, पर तभी वहाँ एलिस की मदर आ जाती है जो कि मदर विच की बहन थी और अब वो अपनी बेटी को बचाने के लिए अपनी ही बड़ी बहन के साथ फाइट करने लग जाती है। वहीं पर मदर विच के कई सारे सिपाही होते हैं जिन्होंने एलिस को घेर लिया था और वो उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ते रहते हैं। तभी सही टाइम पर वहाँ टॉम आ गया था और अब टॉम और गैकरी साथ मिलकर उन सारे खतरनाक सिपाहियों के साथ लड़ते रहते हैं। वहीं दूसरी तरफ मदर विच और उसकी बहन के बीच एक घमासान लड़ाई होते रहती है और अब वो दोनों काफी घायल हो चुकी थी और तेजी से आकर जमीन पर गिर जाती हैं। काफी पावर्स लड़ाई में खत्म होने के बाद अब वो दोनों अपने इंसानी रूप में आने लगते हैं। पर मदर विच तो सबसे चालाक थी, उसने तो गुस्से में आकर अपनी ही छोटी बहन को मारकर खत्म कर दिया था। लेकिन इस लड़ाई में मदर विच भी काफी कमजोर हो गई थी। मदर विच देखती है कि टॉम और ग्रेगरी ने साथ मिलकर उसके सारे सिपाहियों को खत्म कर दिया था और जब ग्रेगरी मदर विच के सामने होता है तो वो उसे पकड़ लेती है और ग्रेगरी को जान से मारने की कोशिश करने लगती है। ये सब वही सीन था जो कि टॉम अपने सपने में देखा करता था और लकीली टॉम वहाँ पर आ जाता है और एक नुकीला चाकू मदर विच के पेट में मार देता है, जिससे कि वो एक ही बार में मर जाती है और वहाँ तो ग्रेगरी मरने से बाल बाल बचा था। इसके बाद टॉम मदर विच के पूरे महल पर आग लगा देता है और वो सब वहाँ से चले जाते हैं। उन लोगों ने साथ मिलकर दुनिया के सबसे खतरनाक विच को हरा दिया था और अब ग्रेगरी टॉम की बहादुरी देखकर उसे फैल्कन ग्रुप का एक मेंबर बना देता है, जो कि आगे चलकर ग्रेगरी के साथ बुराई को इंसानियत पर हावी होने से रोकेगा।
टॉम अब एलिस से मिलता है और वो दोनों तो अब एक दूसरे से काफी प्यार करते थे, लेकिन टॉम एलिस को बताता है कि वो एक फाल्कन योद्धा बन गया है और अब उसे गैकरी के साथ सफर पर जाना पड़ेगा, तो अब वो दोनों साथ नहीं रह सकते। ये मोमेंट उन दोनों के लिए काफी ज्यादा इमोशनल होता है और अब टॉम गैकरी के पास आ जाता है अपने नए सफर पर निकलने के लिए। लेकिन तब गैकरी टॉम से कहता है कि उसे सफर पर जाने की कोई जरूरत नहीं, वो इसी गाँव में एलिस के साथ रहकर भी बुराई को रोक सकता है। और तब गैकरी अपने साथी के साथ वहाँ से चला जाता है और टॉम और एलिस खुशी खुशी वहाँ पर रहने लगते हैं। इसी के साथ इस मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।